जिस तरह से ये मुकाबला जिस पिच पर, जिस सतह पर खेला गया पंकज, ये ट्वेंटी ट्वेंटी क्रिकेट के लिए बिल्कुल भी मुनासिब विकेट मुझे नहीं लगा।
हम्म
के के आर भी एक सौ पैंसठ रन ही बना पाया और जैसे जैसे खेल आगे बढ़ता गया वैसे वैसे जो पिच है वो टूटता गया, बिखरता गया और बल्लेबाजी करना बिल्कुल भी आसान नहीं था। मुंबई इंडियंस हारी जरूर है, इसमें कोई शक नहीं। रोहित शर्मा एक बार फिर से नहीं चले, लेकिन विकेट भी काफी हद तक जिम्मेदार है मुंबई इंडियंस की हार के लिए।
जब किस्मत खराब हो तो सारे विकेट क्या, हवा पानी दाना पानी सब कुछ आपके खिलाफ हो जाता है। तो चलिए एक नजर डालते हैं कलकत्ता की बैटिंग पर, क्योंकि पहले मुंबई ने टॉस जीतकर गेंदबाजी करने का निर्णय लिया, कलकत्ता को न्योता दिया बल्लेबाजी करने का। आइए देखते हैं। देखिए शुरुआत काफी ठीक ठाक हुई वेंकटेश अय्यर और अजिंक्य रहाणे के बीच, लेकिन उसके बाद नीतीश राणा ने भी थोड़ा सा योगदान दिया, लेकिन आंद्रे रसल और श्रेयस अय्यर निराश किया इन दोनों ने। रिंकू सिंह ने थोड़ा बहुत करने की कुछ कोशिश की मदद, लेकिन उसके बाद लगातार जो विकेट है ये गिरते गए और ग्यारह एक्स्ट्रास की बदौलत आखिरकार एक सौ पैंसठ पर जा पहुंचा कलकत्ता का स्कोर नौ विकेट के नुकसान पर। हम अटकलें लगा रहे थे कि एक सौ अस्सी, एक सौ नब्बे, फिर उसके बाद एक सौ सत्तर, एक सौ तिहत्तर, लेकिन आखिरकार एक सौ पैंसठ ही बना पाई नौ विकेट के नुकसान पर। और सुनील, ऐसा लगा कि एक सौ छियासठ का लक्ष्य काफी ठीक ठाक है, काफी आसान है मुंबई इंडियंस के लिए।
जी हाँ, लग तो ऐसे ही रहा था और मुझे लगता है कि इस विकेट को पढ़ने में, रीड करने में कहीं ना कहीं चूक हुई है मुंबई इंडियंस की, क्योंकि टॉस जीतकर आपने पहले गेंदबाजी ली और बाद में बल्लेबाजी करना बहुत ही मुश्किल हो गया। विकेट बिल्कुल बिखर गया, टूट गया। तो मुझे लगता है शायद यदि मुंबई इंडियंस टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करती तो शायद इस मैच का नतीजा कुछ और होता। बहरहाल जो गेंदबाजी मुंबई इंडियंस की ओर से हुई वो आज कमाल की थी। जसप्रीत बुमराह ने आज बेहतरीन गेंदबाजी का मुजाहरा किया। चार ओवर में केवल दस रन दिए और पांच विकेट उनके नाम पर, दो दशमलव पांच की उनकी इकोनॉमी, दो विकेट कार्तिकेय को मिले और एक एक विकेट डेनियल सेम्स और मुरुगन अश्विन को मिला।
दस रन, वाह,
तो इस तरह से जो गेंदबाजी रही उसने तो अपना काम बखूबी किया, लेकिन बल्लेबाजी ने एक बार फिर निराश किया मुंबई इंडियंस को।
बिल्कुल। और उसके बैक जी चलिए देखते हैं।
तो आइए मुंबई इंडियंस का बैटिंग कार्ड हम देखते हैं।
और देखिए फिर एक बार रोहित शर्मा आ, फिर एक बार न स्टार्ट ले पाए और बहुत जल्दी आउट हो गए। टिम साउदी और पैट कमिंस की इतनी खतरनाक जोड़ी अगर गेंदबाजी में हो तो आप ज्यादा कुछ कर नहीं सकते। तिलक वर्मा भी बहुत जल्दी आउट हो गए, उसके बाद रमनदीप भी आउट हो गए। ईशान किशन एक तरफ से लड़खड़ा रहे थे लेकिन बने हुए थे किसी तरीके से, अर्धशतक उन्होंने जरूर लगाया लेकिन वो भी आउट हो गए। और उसके बाद टिम डेविड ने आकर थोड़ा सा एक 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 बौछार की चौकों की, लेकिन वो बौछार बहुत देर तक नहीं चली। इनफैक्ट फसल जो है वो नहीं, इनफैक्ट वो पानी दे पाए उसको। और कायरन पोलार्ड फिर एक बार आज थोड़ा से बुझे बुझे से लग रहे थे, उनको गेंदें समझ में नहीं आ रही थी और साथ में जो बल्लेबाज है बाकी के उनका भी साथ उनको नसीब नहीं हुआ। सैम्स जल्दी आउट हो गए, मुरुगन अश्विन, कार्तिकेय, सब लोग एक एक करके अपनी अटेंडेंस देकर वापस चले गए।